हेलो दोस्तों, The Ultimate india में आपका स्वागत है। तो दोस्तों, आज के एपिसोड में हम बात करेंगे ramakrishna mission के बारे में और swami vivekananda के बारे में। तो दोस्तों, आज के वीडियो में आपको जानने को मिलेगा कि ramakrishna mission ने क्या-क्या काम किए हैं और swami vivekananda ने ramakrishna mission क्यों स्टार्ट किया था, उनका क्या उद्देश्य था। तो दोस्तों, सबसे पहले सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और इस वीडियो को एंड तक देखें। दोस्तों, ramakrishna mission की स्थापना 1 मई 1897 को swami vivekananda द्वारा किया गया था। ramakrishna mission का नाम बंगाल के महान गुरु रामकृष्ण परमहंस के नाम के ऊपर रखा गया है और उनके उद्देश्य को लेके swami vivekananda ने ramakrishna mission बनाया था। तो दोस्तों, कौन है रामकृष्ण परमहंस? दोस्तों, रामकृष्ण परमहंस को माँ काली के सबसे बड़े भक्त के रूप में जाना जाता है। रामकृष्ण परमहंस को एक गुरु के रूप में भी जाना जाता है, जिनकी सोच और विचारधारा ने हजारों लाखों भारत के लोगों की जिंदगी में परिवर्तन ले आया था। और दोस्तों, रामकृष्ण परमहंस दक्षिणेश्वर मंदिर के मुख्य पुरोहित भी थे। और दोस्तों, swami vivekananda जो कि यूथ आइकन है, भारत जिनको आदर्श मानता है, उनके गुरु भी रामकृष्ण परमहंस थे। दोस्तों, रामकृष्ण परमहंस माँ काली के तो सबसे बड़े भक्त थे ही, पर दोस्तों उनकी विचारधारा सिर्फ हिंदू धर्म तक सीमित नहीं थी। उन्होंने ईश्वर को, भगवान को जानने के लिए सारे धर्म अपनाए थे। इस्लाम भी अपनाया था, क्रिश्चियनिटी भी अपनाई थी और दोस्तों जितने भी धर्म हैं सब अपनाए थे। सबको उन्होंने पढ़ा था, सबके बारे में जाना था और वो इस निर्णय में पहुंचे थे कि सारे धर्म एक ही चीज़ सिखाते हैं, भगवान एक ही है, भगवान हम सबको एक ही चीज़ सिखाता है। रामकृष्ण परमहंस का यही मोटिव था कि लोगों की भलाई करो, पूरे संसार में अच्छाई फैलाओ, पॉजिटिविटी फैलाओ। और दोस्तों, उन्होंने पैसे को भी कभी अहमियत नहीं दी थी। वो हमेशा बोलते थे माटी टाका टाका माटी, यानी कि पैसा मिट्टी के समान है। दोस्तों, swami vivekananda जब रामकृष्ण परमहंस से मिले तो मिलते ही उनके मुरीद हो गए और दोस्तों swami vivekananda की जिंदगी वहां से ही बदलनी शुरू हुई। आज जो हम swami vivekananda को विश्व गुरु, यूथ आइकन मानते हैं, वो सिर्फ और सिर्फ रामकृष्ण परमहंस की वजह से ही, उनकी सोच, उनकी विचारधारा की वजह से ही। और दोस्तों, swami vivekananda ने रामकृष्ण परमहंस के विचारधारा को फॉलो करते हुए ही 1 मई 1897 को ramakrishna mission की स्थापना की। ramakrishna mission का सबसे बड़ा उद्देश्य था लोगों की सेवा करना। swami vivekananda ये बोल के गए थे कि भगवान की सबसे बड़ी सेवा यही है कि आप इंसानों की सेवा करें। जितने भी लोग आपके आसपास हैं आप उनकी सेवा करें, उनकी हेल्प करें, उनकी भलाई करें।
दोस्तों, यही सबसे बड़ी पूजा है और आपके आसपास के लोग ही आपके भगवान हैं। दोस्तों, swami vivekananda ने पूरे भारत का टूर किया। वो पैदल पैदल ही पूरे भारत घूमे, जितने ज़्यादा लोगों से वो मिल पाए उतने लोगों से मिले। उसके बाद दोस्तों swami vivekananda इस निर्णय में पहुंचे कि स्पिरिचुअलिटी सब कुछ नहीं है। आप स्पिरिचुअल बनिए, आप ज़रूर भगवान को मानिए, आप ज़रूर रोज पूजा कीजिए, पर दोस्तों पूरा दिन पूजा करने के लिए, पूरा दिन स्पिरिचुअल रहने के लिए नहीं है, आपको काम भी करना पड़ेगा। swami vivekananda अपने देश की हालत से बहुत परेशान थे। उनको हर जगह गरीबी और दुखी लोग ही दिख रहे थे। तो swami vivekananda ने कहा कि इसके जिम्मेदार हम खुद हैं, क्योंकि हम काम नहीं करना चाहते हैं, हम इनोवेशन नहीं करना चाहते हैं, हम अपने पैरों पे खुद खड़े होना नहीं चाहते हैं, हम लोग आलसी हैं, इसके जिम्मेदार हम खुद हैं और हमको खुद खड़ा होना पड़ेगा। इसके बाद दोस्तों swami vivekananda ने ये जिम्मेदारी उठाई कि वो लोगों से मिलेंगे और उनके वीकनेस को उनको बताएंगे और कैसे उसको ठीक करना है ये भी बताएंगे। दोस्तों विवेकानंद पूरे देश घूमे, घर घर घूमे और दोस्तों लोगों को एनलाइटन किया, लोगों को जगाया काम करने के लिए, देश को आगे बढ़ाने के लिए, खुद को आगे बढ़ाने के लिए। यहाँ तक कि दोस्तों 1893 में swami vivekananda ने वर्ल्ड रिलीजन कांग्रेस में अमेरिका में जो है वहाँ पे स्पीच भी दिया और उनका स्पीच पूरे दुनिया में इतना फेमस हुआ कि लोग इंडिया के बारे में जानने लगे, लोग हिंदू धर्म के बारे में जानने लगे और लोग swami vivekananda के बारे में जानने लगे। दोस्तों जिस ramakrishna mission की swami vivekananda ने स्थापना की थी और सपना देखा था, वो ramakrishna mission आज सिर्फ इंडिया में नहीं पूरी दुनिया में फैल चुका है। और दोस्तों पूरी दुनिया में Ramakrishna Mission education, health care, rural upliftment, youth movement और दोस्तों ऐसे बहुत सारे रिलीफ कार्य करता है पूरे दुनिया में। दोस्तों ramakrishna mission के इस समय खुद के यूनिवर्सिटीज़ है, खुद के कॉलेजेस है, स्कूल्स है, खुद के हॉस्पिटल्स है, मैटरनिटी क्लिनिक्स है और भी ऐसे बहुत सारे संस्थान हैं जिससे कि हज़ारों लाखों लोगों को मदद मिल रही है। यहाँ तक कि बंगाल के सुंदरबन में इतना घना जंगल है कि वहाँ पे इलेक्ट्रिसिटी जाना पॉसिबल नहीं है। तो दोस्तों ramakrishna mission ने वहाँ पे फोटोवोल्टिक लाइटिंग के ज़रिए जितने भी गांव है, सब गांव में, सब गांव के घरों में लाइट पहुंचाने का काम किया है। दोस्तों पिछले 100 सालों से Ramakrishna Mission South East Asia में या साउथ एशिया में जितने भी आपदाएं आती है सब में मदद के लिए अपना हाथ बढ़ाती है, चाहे वो फेमाइन हो, फ्लड हो, अर्थक्वेक हो या फिर और भी कोई बीमारी हो, कुछ भी हो जाए, ramakrishna mission हमेशा आगे आता है। इस कोरोना वायरस के आपदा के दौरान भी ramakrishna mission पूरे भारत में रिलीफ फंड दे रहा है और हज़ारों लोगों को खाना खिला रहा है हर रोज़। दोस्तों, इस समय ramakrishna mission के पूरे वर्ल्ड में 214 सेंटर है, 163 इंडिया में है, 15 बांग्लादेश में है, 14 यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका में है, रशिया और साउथ अफ्रीका में दो दो है। इसके अलावा Argentina, Australia, Brazil, Germany, Japan, Malaysia, Singapore, Switzerland, UK, Zambia जैसे कई और देशों में भी उनके सेंटर्स हैं। सिर्फ यही नहीं, ramakrishna mission के 748 एजुकेशनल इंस्टीट्यूट है, जिसमें से 12 कॉलेज है, 22 हायर सेकेंडरी स्कूल है, 41 सेकेंडरी स्कूल है और 135 दूसरे स्कूल है, 4 पॉलिटेक्निक है, 48 वोकेशनल ट्रेनिंग सेंटर है, 118 हॉस्टल्स है और 7 ऑर्फनेज है। दोस्तों, ramakrishna mission के इस एजुकेशनल इंस्टीट्यूट्स में 2 लाख बच्चे पूरे भारत में पढ़ते हैं और ये सारे बच्चे फ्री ऑफ कॉस्ट पढ़ते हैं, जिनकी सारी जिम्मेदारी ramakrishna mission लेता है। दोस्तों, ramakrishna mission कभी भी किसी आपदा में, किसी नेचुरल डिजास्टर या मैन मेड डिजास्टर में पीछे नहीं रहा है। ramakrishna mission हमेशा मदद के लिए आगे आया है, जिसकी वजह से ramakrishna mission को भगवान महावीर फाउंडेशन अवार्ड मिला है, डॉक्टर अंबेडकर नेशनल अवार्ड मिला है, doctor Bhanwar Singh Porte tribal service award मिला है। 98 में ramakrishna mission को गांधी पीस प्राइज का भी अवार्ड मिला है, शहीद वीर नारायण सिंह अवार्ड मिला है, रविशंकर शुक्ला अवार्ड मिला है, नेशनल कम्युनल हार्मनी अवार्ड मिला है। दोस्तों, ramakrishna mission के काम को देखते हुए यूनाइटेड नेशंस ने एक बार कहा था कि मैं आश्चर्यचकित हूँ, ramakrishna mission के लोग जितने भी गुरुदेव हैं और जितने भी लोग ramakrishna mission में काम करते हैं, वो इतना रिलीफ का काम और दोस्तों इतना लोग भलाई का काम कैसे कर लेते हैं, ये देख के पूरी दुनिया आश्चर्यचकित है। और दोस्तों, यूनाइटेड नेशन ने यह भी कहा था कि ऐसे इंस्टीट्यूट्स, ऐसे ऐसे मिशन पूरी दुनिया में और खुलने चाहिए। तो दोस्तों, ये थे ramakrishna mission के बारे में कुछ इंटरेस्टिंग स्टोरीज और फैक्ट्स। दोस्तों, हम सब ये उम्मीद करते हैं कि swami vivekananda और रामकृष्ण परमहंस के बताए रास्तों पे हम सब चले। और ऐसी वीडियोस देखने के लिए, पॉजिटिव वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और लाइक करें इस वीडियो को। जय हिंद दोस्तों।